रादे रादे सभी को आज की वीडियो में आप देखेंगे कि लड़ुगोपाल की जो सुभे की सेवा है वो मैं किस प्रकार करती हूँ और साथ ही जानेगे आज की वीडियो में कि लड़ुगोपाल की सेवा करते समय अगर हमें लगुसंका जाना पड़ जाए तो हमें क्या क चाहिए और क्या करें क्या लगसंखा जाने के बाद में हमारी जो पूजा है वो असुद्ध हो режाती है दु कि हमारी संस्कृति के आदार पर इसनां की बहुत बढ़ी महिमा हैं और इसनां के साथ-साथ ही घर के मंदिर की सुद्धी का वी बहुत हमें ख्याल रखना होता है। क्योंकि हम सभी लोग लड़ु लौपाल के भक्त हैं और अपने मन को, कर्म को, अपनी बाड़ी को, हर चीज को हम सुध करके ही अपने मंदिर में प्रवेश करते हैं और लड़ू को पाल की अपने भाव के अनुसार सेवा करते हैं। कि लड़ु गोपाल की जब हम सेवा करें, अपने मन को और अपने सरीर को पूरी तरह से हम सोध रख पाएं। तो बात करते हैं जो है हमारी वीडियो का में टॉपिक, जो में टॉपिक है वो ये है, तो लड़ुगोपाल की सेवा करती समय अगर लगुसंका जाना पड़े तो क्या हमें इसनान करके ही फिर लड़ुगोपाल की जो अधूरी पूजा है अधूरी सेवा है उसको पूण करना चाहिए तो देखिए या फिर आपने सुभा मौनी की पूजा सेवा तो कर ली है और दिन में दुपहर में अगर आपको लगुसंका जाना पड़ जाए और जाने के बाद में क्या आपको लड़ुगोपाल की साम की सेवा है जो पूर्ण करनी है तो क्या हमें वो लड़ुगोपाल की सेवा फिर से हम लगुसंका जाने के बाद में कर सकते हैं तो देखिए काफी सारे लोग तो जो नियम है वो follow कर पाते हैं और कुछ लोग नहीं कर पाते हैं कुछ लोगों की जो problem होती है वो स्वास्ति की problem होती है और दिन में कई वार वो लगुसंका जाते हैं तो ऐसा possible उनके साथ नहीं हो पाता है कि हर वार इसनान किया जाए वैसे तो हर व्यक्ति लगुसंका जाता है तो अपने हातों को पानी से वास जरूर करता है, कोई-कोई तो सावन से भी वास करता है और कुछ लोग तो पूजा के बीच में अगर लगुसंका जाना पड़ जाता है तो वो ये व्यक्ति इसनान करते हैं और काफी बार जो ग्रस्त जीवन में महिलाए रहती हैं, उनके छोटे बच्चे होते हैं, वो लगुसंका जाते हैं, तो बार बार उनको इसनान करना इतना पॉसिवल नहीं होता है, कि अपने आपको हर बार सुद्ध किया जाए और तभी लड्रुगोपाल की अत्वा मंदिर की बाकी देवी देपताओं की पूजा की जाए, तो क्या ग्रस्त जीवन में रहने वाली महिलाओं को भी लगुसंका चाहे तो बच्चा जा रहा हो, बच्चे को करा रहे हो या खु अगर मन पर बोज लेकर पूजा सेवा करोगे तो मन में हमेशा एक डर बना रहेगा, डर बैठा रहेगा, हर ब्यक्ती की बस में, हर चीज नहीं होती है, आप हाथ जोड़कर अपने प्रभू से, अपने लडुगोपाल से छमायाचना करें, प्राड़तना करें, कि हम से जितनी भी सेवा पूजा आपकी हो पाएगी, हम पूर रूप से कोसिस करेंगे, अपने मन को सुद्ध करके, अपने सरीर को सुद्ध करके, और कुछ लोगों की सरीर का स्वास्त ठीक नहीं होता है, जिस कारण से वो सुबह मौर्निंग में नास्ता कर लेते हैं, और उसके बाद में घर के सारे काम खतम करने के बाद में, इसनान करने के बाद में पूजा पाठ करते हैं, तो देखिए, कुछ लोग दवाई ख तो जैसे भी आपका सरीर आपका साथ देता है उसी प्रकार से आप भगवान की पूजा सेवा कर सकते हैं पूजा से पहले नास्ता करना उसके बाद पूजा करना तो यह सब जो हमारे सरीर की जो बाहर की रूप देखाए होती है तो अब देखने वाली बात यह है हमारी पूजा का संबन हमारे सरीर से है या हमारे मन से है जितना हमारे भीतरी मन से है उतना ही हमारे बाहरी सरीर से होता है अपने मन को सुद्ध रखना अपने मन को सुद्ध भाव से प्रभू की सेवा में समर्पित करना लेकिन जब घरों में कोई बड़ी पूजा का अनुस्थान किया जाता है तो आपको अगर लगुसंका जाना पड़ जाए तो आपको इसनान करना होता है लेकिन जो नॉर्मली हम हर रोज घर में पूजा आर्चना करते हैं लड़ुपाल की सेवा करते हैं जब हम लगुसंका चले जाते हैं तो उसके बाद में इसनान करना जरूरी नहीं होता है आप अपने सरीर को सुद्ध कर सकते हैं चार बार कुला कीजिएगा अपने पैर है तो क्या पूरे दिन आप अपने सरीर को ही सुद्ध करते रहोगे अगर सुद्ध करना ही है तो अपने भीतरी मन को सुद्ध करो ना कि अपने सरीर को सुद्ध करने में लगे रहो और आपने अपने सरीर को घिस घिस कर सावुन से अच्छे से साब कर लिया लेकिन जब त जब आपका मन साफ होगा तभी आपकी हर प्रकार की पूजा स्विकार होगी तो पहले वारी आती है महले मन को साफ करने की सरीर तो अपने आप ही साफ हो जाएगा लेकिन एक जरूरी बात ये भी है जो की पूरी वीडियो में मैंने बता दिया आपको जो में आधार है इस वी सुद्धता जुड़ी हुई होती है जो व्यक्ति अपने बाहर की सरीर को सुद्ध रखता है वो अपने मन को विसुद्ध रखने की पूरी कोसिस कर सकता है बाहर की सुद्धता ही हमारी अंदर की यात्रा तक जाती है यानि मन तक जाती है तो आप सभी लोगों को वीडियो को नहीं देता है, सरी स्वस्त नहीं है, तो उनको लगसंगा जाने के बाद हर बार नहाना जरूरी नहीं होता है, जो गरस्त जीवन में हैं, उन लोगों के लिए बहुत सारी छूट होती हैं, जूर जैसे की रिसी, मुनी, महात्मा, संत लोग जो होते हैं, उन लोगों के लिए ये सारे नियम बनाए गए हैं, ग्रस्त जीवन में रहकर परिवार के साथ रहकर सब कुछ पॉसिवल नहीं होता है, तो जितना पॉसिवल हो पाए आपके सरीर से आप उतनी सेवा कीजिएगा, उतना ही अपने सरीर को सुद्ध रखिएगा, महिला को परिवार में रहे कर परिवार के सभी लोगों का खयाल रखना पड़ता है और सब कुछ देखना पड़ता है महिला का जो पहला दायत्व होता है वो यही है कि घर परिवार के सभी सदस्यों का खयाल रखना उसके बाद प्रभु की सेवा करना, पूझा करना और हमारे लिड्रुगोपाल जो हैं बहुत ही दयालू और कृपालू हैं वो हर भक्त की मनोकामना बहुत ही सिख्र पूरी करते हैं और हर अवस्था में वो रहने के लिए तयार हो जाते हैं और साथ ही भक्त की हर परिशानी को वो समझते हैं जितना भी आपके पास समय है जैसे भी है बस प्रभू उसी में खुस हो जाते हैं अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया हो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा अगर आपका कोई प्रेशन है कोई सवाल है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं उसका जवाब देने की जरूर कोसिस करूँगी तो फिर मिलते है अगली किसी और वीडियो में तब तक के लिए आप सभी को राधे राधे जय माता दी